हलो स्टुडेंस आप लोगों का चैप्टर नमबर फाइव है धमक धमक आता हाती यानि हाती के बारे में यहाँ पर बताया गया है तो आईए देखते हैं हमकी कवीता के अंदर क्या दिखा हुआ है तो पहले हम इसको लिखा है उनके बारे में जानकरी लेंगे तो यहाँ पर उसको प्रयाख शुकल ने लिखा हुआ है यहनि आप उपर देख सकते हैं प्रयाख सुकल ने लिखा हुआ है पस्तूत कवीता प्रसिद्य रशनाकार श्री प्रयाख सुकल द्वारा रचीत गई है उनका आपका जनम ऐस सन 1940 में कोलकाता में हुआ था साहीत्न की विविद पर शक्त रूप से लेखी नी चलाई है बच्चों के लिए अपने बहुत उलिक निया रचनाई रिखी है आपके नौ काव्य संग्र, पाँच लगुकता संग्र, तीन उपन्यास, नौ कला पुष्टक, सत्य जीत रे पर एक पुष्टक प्रकाशित है इसके अतिरिक प्रतिका का संपाधन भी किया है तो आईए अब हम कविता के अंदर देखते हैं कि क्या लिखा हुआ है धमक धमक आता हाती, धमक धमक जाता हाती यानि जब हाती आता है तो धमक धमक आवा जाती है इसलिए यहाँ पर ये चीज बताई गई है, धमक धमक आता हाती, धमक धमक जाता हाती, अपनी सूड उठाता हाती, अपनी सूड गिराता हाती, अपनी सूड हिलाता हाती, अपनी सूड गुमाता हाती, यानि अपनी सूड को क्या कर रहा है उठाता भी है और गिराता भी है हिलाता भी है और गुमाता भी है कौन हाती फिर दमक दमक आता हाती दमक दमक जाता हाती यानि दमक दमक कर आता है हाती और दमक दमक कर जाता है हाती जब पानी में जाता हाती भर भर सूड नहाता हाती कितने केले खाता हाती यह तो नहीं बताता हाती दमक दमक आता हाती दमक दमक जाता हाती यानि जब पानी में जाता है कौन हाती तो अपने सूड से भर भर के पानी लेकर अपने उपर डालता है नहाता है और कितने केले खा जाता है वो किसी को नहीं बताता है कौन हाती और धमक धमक जाता है हाती यानि हाती जब चलता है धमक धमक आवाज आती है और जब जाता है तब भी धमक धमक आवाज आती है तो आप लोगों को ये कवीता समझ में आ गई होगी तो घर में आपको इसे पढ़ना है और याद भी करना है यानि इसको आपको क्या है? Read and Learn दोनों करना है ओके? फिर मैं मिलता हूँ मेरे नेक्स वीडियो में नेक्स चप्रे के साथ तब तक के लिए बाई